स्वागत करते हैं आपका NATION NEWS में, आपके साथ मैं हूं मंजुल मंजरी और बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। मोतिहारी शहर के गांधी चौक पर नासिर खान नाम का एक व्यक्ति खुदा नगर में चल रहे अवैध बूचड़खाने के खिलाफ अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठा हुआ है। नासिर का कहना है कि वह इस संबंध में कई बार जिला प्रशासन से भी मांग कर चुका है, लेकिन अब तक इस मामले पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। नासिर का कहना है कि जब तक उसकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक वह अनशन पर बैठा रहेगा। वहीं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने निर्मला सीतारमन द्वारा पेश किए गए बजट के बाद काफी दुख जताया है। उन्होंने कहा कि केंद्र का सरकारी कंपनियों में विनिवेश करने का फैसला सही नहीं है, इससे निजीकरण को बढ़ावा मिलेगा। निजीकरण से पहले प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण का कानून बनाना चाहिए था। वहीं दूसरी ओर बिहार के नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि केंद्र ने बिहार के साथ सौतेला व्यवहार किया है। तेजस्वी ने कहा कि सरकार को बताना चाहिए कि बिहार को इस बजट से क्या मिला। केंद्र सरकार हमेशा से कहती आ रही है कि 2022 से किसान की आय दोगुनी कर दी जाएगी, लेकिन 2020 में ही कृषि कानून बनाकर किसानों को भिखारी बना, बनाया जा रहा है। बिहार को इस डबल इंजन की सरकार ने आखिर क्या दिया है। और अब बात करेंगे बिहार के मंत्रिमंडल विस्तार की। बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार की कवायद एक बार फिर से तेज हो गई है। इसे लेकर दिल्ली में BJP की महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है। इस बैठक में BJP कोटे से मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले चेहरों के साथ ही मनोनयन कोटे के एमएलसी के नामों पर भी मुहर लगने की उम्मीद है। फरवरी के पहले सप्ताह में मंत्रिमंडल विस्तार की संभावना है। बैठक में भाग लेने के लिए दोनों डिप्टी सीएम सहित प्रदेश संगठन के नेता रविवार को ही दिल्ली कूच कर गए हैं। और अब बात करते हैं इंटरमीडिएट की परीक्षा की। बिहार बोर्ड के इंटर की परीक्षा आज से शुरू हो गई। इस परीक्षा में लगभग साढ़े तेरह लाख परीक्षार्थी शामिल हो रहे हैं। इनमें छह लाख छियालीस हजार छात्राएं और सात लाख तीन हजार छात्र हैं। परीक्षा के लिए राज्य भर में चौदह सौ तिहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। आपको बता दें कि परीक्षा तेरह फरवरी तक चलने वाली है। इस बार परीक्षा दो पाली में आयोजित की जा रही है। कोरोना को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन, मास्क, सैनिटाइजर लाना अनिवार्य कर दिया गया है। साथ ही सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। वहीं जमुई में बिहार बोर्ड द्वारा आयोजित इंटर की परीक्षा का पहला दिन शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुआ। कोरोना को देखते हुए सरकारी गाइडलाइंस के अनुसार सभी परीक्षार्थियों के बीच मास्क और सैनिटाइजर बांटे गए। कदाचार मुक्त परीक्षा कराने के लिए जिला प्रशासन दल बल के साथ मुस्तैद रहा। वहीं परीक्षार्थियों में भी परीक्षा को लेकर उत्साह देखने को मिला। वहीं दूसरी ओर मुजफ्फरपुर में भी छात्राओं का परीक्षा शुरू हो चुका है। वहां छात्र और छात्राएं परीक्षा दे रहे हैं। खबर है कि बासठ परीक्षा केंद्रों पर चौवन हजार विद्यार्थी परीक्षा देने वाले हैं, दे रहे हैं। वहीं पहली पारी नौ बजकर बीस मिनट पर और दूसरी पाली दो बजे से शुरू की गई है।
वहीं कोरोना काल को देखते हुए परीक्षार्थियों के लिए नियम भी बनाए गए हैं। छात्र छात्राओं को परीक्षा हॉल में प्रवेश करने के दौरान हाथ में सैनिटाइज कर स्क्रीनिंग करके केंद्र के अंदर प्रवेश कराया गया। और अब बात करते हैं अपराध जगत की। बिहार में इन दिनों पुलिस का खौफ खत्म होता जा रहा है। इसकी एक बानगी देखने को मिली मोतिहारी जिले में, जहां एक व्यक्ति का पिस्टल लहराते हुए वीडियो सामने आया है। बताया जा रहा है कि आपसी विवाद में व्यक्ति ने पिस्टल निकालकर विरोधियों को धमकाने की कोशिश की। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए पिस्टल लहराने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। घटनास्थल से पुलिस ने बुलेट भी जब्त किया है। वहीं बिहार के सुपौल से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां अपराधियों ने पुलिस को चुनौती देते हुए दिन दहाड़े एटीएम कैश वैन के गार्ड को गोली मार दी है। बताया जा रहा है कि बाइक सवार अपराधियों ने पहले कैश वैन के गार्ड को गोली मार दी और फिर पैंतालीस हजार रुपए लेकर फरार हो गए। आनन फानन में गार्ड को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं बढ़ते अपराध को रोकने के लिए पुलिस तमाम कोशिश कर रही है, लेकिन अपराध को रोकने में पुलिस नाकाम साबित हो रही है। ताजा मामला दानापुर के नौबतपुर के से सामने आया है, जहां दिन दहाड़े अपराधियों ने दो लोगों को गोली मार दी, जिसके बाद आनन फानन में ग्रामीणों ने दोनों को एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां दोनों की हालत नाजुक बताई जा रही है। खबर है कि एक युवक नौबतपुर बाजार से सब्जी लेकर घर जा रहा था कि रास्ते में पहले से घात लगाए बैठे अपराधियों ने गोली चला दी, जिससे उस शख्स से बगल में खड़ी महिला को भी गोली लग गई। बाढ़ रेलवे स्टेशन पर एक महिला की ट्रेन से कट जाने से दर्दनाक मौत हो गई। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि मृतका एक नंबर प्लेटफॉर्म से दो नंबर प्लेटफॉर्म पर जाने की कोशिश कर रही थी, उसी बीच महिला की ट्रेन की चपेट में आने से मौत हो गई। घटना होते देख रेल परिसर में मौजूद लोगों के बीच अफरा तफरी मच गई, जिसके बाद रेल थाना ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। हालांकि अभी तक मृतका की पहचान नहीं हो पाई है। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।